हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम यहाँ पे एक और कमांड को कवर करने जा रहे हैं जो कि होता है आपका SmartArt. तो यहाँ पे ये जो कमांड है आपको प्रेजेंट मिल जाएगी इंसर्ट मेन्यू के अंदर, इलस्ट्रेशन ग्रुप के अंदर यहाँ पे आपको प्रेजेंट है, यह है आपकी SmartArt कमांड। ठीक है, तो यहाँ पे जो SmartArt है, देखो इसके नेम से ही आपको पता चल रहा है इसका वर्क भी स्मार्ट है। जैसे इसका नेम है SmartArt तो इसका वर्क भी स्मार्ट ही है। कैसे? तो यहाँ पे देखो मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे आपको बहुत सारे प्री बिल्ड जो है ना पहले से ही डायग्राम्स मिल जाएंगे। तो देखो यहाँ पे आपको डायग्राम्स दिख रहे हैं, ये सारे के सारे डायग्राम्स आपको पहले से ही बने हुए मिलते हैं। अभी यहाँ पे आपको बहुत सारे डायग्राम्स मिल जाएंगे। ये कैटेगरीज दे रखी हैं, सिंपली लिस्ट टाइप का चाहिए, प्रोसेस टाइप का चाहिए, साइकिल टाइप का चाहिए, जिस भी टाइप का आपको डायग्राम चाहिए सिंपल यहाँ से सेलेक्ट कर लेना। बहुत सारी कैटेगरीज दे रखी हैं और कैटेगरी के अंदर दे रखे हैं डायग्राम्स इधर की साइड। तो यहाँ पे मेरे को जैसे प्रोसेस टाइप का कोई डायग्राम चाहिए तो मैंने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया ये वाला और मैंने यहाँ पे कर दिया है ओके। ओके करते ही आप यहाँ पे देखोगे एक डायग्राम जो है आपके पेज में ऐड होके आ जाएगा। तो देखो यहाँ पे एक डायग्राम जो है आ चुका है, इसके अंदर आप डायरेक्टली टेक्स्ट डाल सकते हो। बट देखो जैसे ही आप यहाँ पे SmartArt इंसर्ट करते हो ना, तो यहाँ पे आपको दो मेन्यूज़ अलग से ओपन होके मिल जाएंगे। SmartArt टूल्स के अंदर एक तो SmartArt डिज़ाइन मिलेगा और एक मिलेगा आपको फॉर्मेट। तो फॉर्मेट में वही सारे टूल्स हैं जो हम प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं, पिक्चर टूल के साथ और शेप टूल्स के साथ। तो यहाँ पे आपको ये सारी चीज़ें अभी दोबारा करने की ज़रूरत नहीं है, वही सेम है। अभी यहाँ पे नेक्स्ट है आपको यहाँ पे जो दे रखा है ना, ये दे रखा है SmartArt डिज़ाइन। तो हम ये सारे टूल्स जो है आज की वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो चलिए करते हैं स्टार्ट। तो यहाँ पे सबसे पहले हमारा देखो मेन्यू खुल गया है। अभी हमें यहाँ पे क्या करना है, टेक्स्ट डाल देना है। तो मैं यहाँ पे टेक्स्ट कर देता हूँ इनपुट। मैंने यहाँ पे लिख दिया इनपुट सिंपल। अभी मैं नेक्स्ट पे कर देता हूँ क्लिक। तो यहाँ पे मैंने लिखा प्रोसेस और यहाँ पे मैंने लिख दिया आउटपुट। तो देखो यहाँ पे जैसे ही आप टेक्स्ट लिखते हो ना, तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली जो रिसाइज है ना, टेक्स्ट ऑटोमेटिक रिसाइज हो जाता है, ऑटो फिट हो जाता है। तो मैंने यहाँ पे कुछ टेक्स्ट लिख दिया और देखो कितनी इंस्टेंटली मैंने यहाँ पे क्या कर दिया, एक डायग्राम बना लिया है। अगर आप शेप्स का यूज़ करते हो तो इस डायग्राम को बनाने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगने वाला था। अभी यहाँ पे मैं फर्स्ट ग्रुप आपको दिखा देता हूँ, क्रिएट ग्राफिक के नाम से यहाँ पे फर्स्ट ग्रुप है जो कि आपका SmartArt डिज़ाइन मेन्यू में मिल जाएगा। सबसे पहले आपको दे रखा है यहाँ पे ऐड शेप। क्या दे रखा है, ऐड शेप। तो यहाँ पे आप ऐड शेप पे जैसे क्लिक करते हो ना, तो यहाँ पे डायग्राम में आपकी एक और शेप जो है ऐड हो जाएगी जो कि आपको यहाँ पे विजिबल हो रहा है। ठीक है, अभी आपको इसको डिलीट करना है तो सिंपली जो आप शेप पे करते थे वही करना है, आउटलाइन पे क्लिक करना और डिलीट बटन कर देना प्रेस, तो ऐसे आपका डिलीट भी हो जाएगा। अभी आप इस पर क्लिक करते हो ना एरो पे, यहाँ पे आपको ऐड शेप में एरो दे रखी है, तो यहाँ पे ऐड शेप बिफोर और ऐड शेप आफ्टर का ऑप्शन भी आपको दे रखा है। अभी यहाँ पे आफ्टर दे रखा है और बिफोर दे रखा है। आफ्टर मतलब जो शेप आपकी सिलेक्टेड है उसके बाद में, और बिफोर जो आपका सिलेक्टेड है उससे पहले। तो अभी हमने लास्ट वाली शेप को सिलेक्ट कर रखा है, मैं लेफ्ट क्लिक करूँगा तो देखो यहाँ पे बिफोर पे क्लिक किया तो शेप जो है यहाँ पे इससे पहले ऐड हो गई है। अभी इसमें कुछ और ऑप्शंस भी दे रखे हैं, मैं इसको डिलीट कर देता हूँ।
यहाँ पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे देखो क्या दे रखा है, add shape above and below. तो ये सारी चीज़ें आपकी तब हाईलाइट होंगी जब आपका जो डायग्राम है वर्टिकली अरेंजमेंट में होगा। अभी ये हॉरिजॉन्टली है डायग्राम, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो ऐड शेप का। अभी आपको इस शेप के अंदर बहुत सारा डेटा रखना है तो आप इसमें बुलेट्स भी ऐड कर सकते हो, जो कि हम होम मेन्यू की वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे दे रखा है ऐड बुलेट्स। तो जो शेप आपकी सिलेक्टेड होगी ना उसमें यहाँ पे बुलेट्स ऐड हो जाएंगे और उसी के नीचे यहाँ पे ब्लो में टेक्स्ट जो है ऐड होता जाएगा बुलेट्स में। तो यहाँ पे आप क्लिक कर दोगे, क्लिक करने के बाद देखो हमारी फर्स्ट शेप सिलेक्टेड थी और आप यहाँ पे कुछ भी लिख देना, एंटर करोगे तो यहाँ पे बुलेट्स जो है ऐड होते चले जाएंगे इस तरीके से। अभी हमारी फर्स्ट शेप सिलेक्टेड थी इसलिए बुलेट्स जो है इसके नीचे आ रहे हैं। अगर आप यही चीज़ सेकंड पे करते तो ये बुलेट्स जो होंगे यहाँ पे आएंगे। तो इस तरीके से आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो ऐड बुलेट्स का। अभी हम आगे ऑप्शन देख लेते हैं। तो यहाँ पे दे रखा है आपको टेक्स्ट पेन। टेक्स्ट पेन में देखो क्या होगा, अगर आपका कोई डायग्राम है बहुत ही कॉम्प्लेक्स टाइप का है तो वहाँ पे आपको राइट करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी। बट टेक्स्ट पेन में क्या होगा, जितनी भी आपकी शेप्स होंगी ना वो सभी शेप्स आपको एज ए टेक्स्ट बॉक्स यहाँ पे ट्रीट कर दी जाएंगी। अब आप यहाँ पे जो भी लिखोगे, फर्स्ट वाले में लिखोगे तो फर्स्ट शेप में लिखा जाएगा, सेकंड वाले टेक्स्ट बॉक्स में लिखोगे तो सेकंड शेप में लिखा जाएगा। इसी तरीके से आप किसी भी शेप में राइट कर सकते हो ईजिली। यहाँ से आप इसको क्लोज भी कर सकते हो या फिर आप टेक्स्ट पेन को भी क्लोज यहाँ से भी कर सकते हो, यहाँ से भी हटा सकते हो इसे, या फिर यहाँ से कर सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से आप टेक्स्ट पेन को क्लोज कर सकते हो। नेक्स्ट ऑप्शन दे रखा है आपको डिमोट एंड प्रॉम्प्ट। तो देखो यहाँ पे अभी डिमोट जो है हाईलाइट हो रहा है, प्रमोट हाईलाइट नहीं हो रहा है। तो देखो यहाँ पे क्या होगा, डिमोट जैसे ही आप करते हो ना तो डिमोट करने के साथ ही ये जो डेटा है आपका जो इससे पिछली वाली शेप है उसमें सेट हो जाएगा ऑटोमेटिकली। तो यहाँ पे हम डिमोट करते हैं और डिमोट करने के साथ ये वाली जो शेप है यहाँ से चली जाएगी। अब देखो ये वाला डेटा जो है इसके साथ ऐड हो गया है। अभी आप दोबारा से यहाँ पे प्रॉम्प्ट करते हो ना तो प्रॉम्प्ट करने के बाद ये पहले जैसा ही हो जाएगा। अभी आप दो शेप्स को भी डिमोट कर सकते हो, जैसे आपका ये और ये कंट्रोल के साथ सेलेक्ट कर लेना। सेलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे करना है डिमोट। तो दोनों जो शेप्स हैं एक साथ डिमोट हो जाएंगी। अब आपको ये प्रॉम्प्ट करानी है दोनों, तो यहाँ से आप प्रॉम्प्ट भी इसी तरीके से करा सकते हो। तो आपका नॉर्मल जो डायग्राम है उस तरीके से चेंज हो जाएगा। अभी इसका जो फ्लो आ रहा है वो आ रहा है लेफ्ट टू राइट, यानी कि data left to right flow हो रहा है। अगर आपको ये फ्लो चेंज कराना है राइट टू लेफ्ट यानी कि अपोजिट, तो आप यहाँ पे क्या करोगे, राइट टू लेफ्ट का एक ऑप्शन आपको मिल जाता है क्रिएट ग्राफिक ग्रुप के अंदर यहाँ पे, और यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपका जो फ्लो है वो चेंज हो जाएगा। नेक्स्ट आपको दे रखा है move up and move down. तो मैं पहले इस डायग्राम को कर लेता हूँ चेंज वर्टिकली, जिससे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको जाना है लेआउट्स के अंदर और यहाँ पे आपको कोई लेआउट मिल जाएगा जो कि वर्टिकली होगा, तो मैं ये वाला ले लेता हूँ।
अब यहाँ पे आपका देखो डायग्राम इस तरीके से चेंज हो गया है। अभी हमको क्या करना है, यहाँ पे किसी शेप को सिलेक्ट कर लेना है। अब आपको आउटपुट को एंड में भेजना है ना, तो आप आउटपुट को ईजिली डाउन कर दोगे। क्या कर दोगे, डाउन। तो यहाँ पे आपका जो प्रोसेस है ऊपर आ जाएगा और आउटपुट जो है नीचे आ जाएगा। तो यहाँ पे जाना और सिलेक्टेड क्या है, आउटपुट है, इसको हमें क्या करना है, मूव डाउन कर देना है। डाउन करने के बाद आप यहाँ पे देख पा रहे हो ये एक लेवल डाउन हो गया है। इसी तरीके से आप अप का यूज़ भी कर सकते हो। जैसे आपको प्रोसेस को ऊपर लेके जाना है तो आप यहाँ पे जाओ और मूव अप यूज़ कर लो। तो इस तरीके से आप यहाँ पे मूव अप और मूव डाउन का यूज़ कर सकते हो। मैं इसे कंट्रोल जेड कर देता हूँ इस तरीके से। नेक्स्ट आपको दे रखा है लेआउट्स। तो यहाँ पे आपका लेआउट्स का जो ऑप्शन है अभी हाईलाइट नहीं हो रहा है क्योंकि लेआउट्स आपको यहाँ पे दे रखे हैं। यहाँ पे क्लिक करो, क्लिक करने के बाद देखो जो डायग्राम है ना, आप उसको बाद में भी चेंज कर सकते हो। जैसे मेरे को ये वाला डायग्राम चाहिए तो मैंने यहाँ पे क्लिक किया, देखो आपका जो डायग्राम है चेंज कर दिया गया, आपका जो टेक्स्ट था वो वहीं पे है और आपका डायग्राम जो है चेंज हो जाएगा। नेक्स्ट जो आपको ग्रुप दे रखा है वो दे रखा है यहाँ पे SmartArt स्टाइल्स। तो यहाँ पे आप जाओ SmartArt स्टाइल्स में, देखो यहाँ पे आपको क्या दे रखे हैं, स्टाइल्स दे रखे हैं बहुत सारे। फर्स्ट यहाँ पे दे रखा है कलर, तो यहाँ पे आप कलर चेंज कर सकते हो। देखो बहुत ईजिली यहाँ पे आपको अच्छे अच्छे से कलर्स मिल जाते हैं बने हुए। सिंगल कलर का वेरिएशन चाहिए तो यहाँ पे आप जा सकते हो। अगर आपको मल्टीपल कलर्स चाहिए तो यहाँ पे आप कोई भी चूज़ कर सकते हो। मैंने यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद आप देख पा रहे हो डायग्राम जो है यहाँ पे कितना अट्रैक्टिव लग रहा है अभी। इसके बाद यहाँ पे ये जो डायग्राम है ना, हमने कलर तो चेंज कर लिया, अभी हम इसका यहाँ पे इसको टू डी या थ्री डी में भी चेंज कर सकते हैं। हम यहाँ पे चलते हैं और स्टाइल्स के अंदर यहाँ पे आपको एरो दे रखी है, इस पे करना क्लिक। क्लिक करने के बाद देखो ये टू डी है सारे के सारे और ये आपके थ्री डी हैं। तो यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो देखो यहाँ पे और भी जो डायग्राम है आपका अट्रैक्टिव लग रहा है। अभी हमने जितने भी चेंजेस यहाँ पे किए हैं ना, ये सारे के सारे चेंजेस हमको करने हैं रीसेट। जैसे हमारा ब्लू कलर में जो आपकी SmartArt थी इंसर्ट हुई थी, उसी तरीके से आपको लेके आनी है दोबारा से। तो आपको यहाँ पे लास्ट वाला जो ऑप्शन दे रखा है रीसेट ग्राफिक का, इस पर कर देना है लेफ्ट क्लिक। लेफ्ट क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख रहे हो जैसे नॉर्मल हमारा SmartArt इंसर्ट हुई थी उसी तरीके से दोबारा चेंज हो चुकी है। नेक्स्ट हमें जो मेन्यू दे रखा है वो दे रखा है format menu, but format menu में ये सारी चीज़ें हम पहले ही देख चुके हैं। अभी देखो यहाँ पे ये वाला ग्रुप जो है हाईलाइट नहीं हो रहा है। क्यों नहीं हो रहा? क्योंकि हमने यहाँ पे किसी भी शेप को टारगेट नहीं किया। जैसे मैं शेप पे क्लिक कर दूंगा, क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख रहे हो चेंज शेप, तो इसको आप चेंज भी कर सकते हो। अब ये राउंड रेक्टेंगल है, मैंने कर दिया इसे रेक्टेंगल। तो देखो ये वाली जो शेप है इस ये बिल्कुल रेक्टेंगल आ रही है, इसके कॉर्नर देखो और इसके देखो। तो इस तरीके से आप चेंज कर सकते हो। बाकी आपको यहाँ पे दे रखा है स्मॉलर लार्जर, तो इसका आप साइज़ इंक्रीज और डिक्रीज़ कर सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पे आपको करके दिखा देता हूँ। देखो लार्जर में आपका साइज़ जो है बड़ा हो जाएगा, स्मॉलर में छोटा हो जाएगा। ये चीज़ें आप नॉर्मली कर सकते हो। कॉर्नर से पकड़ना अपनी शेप को यहाँ से और इसको ड्रैग कर देना, तो यहाँ से भी आप लार्जर और स्मॉलर कर सकते हो। बाकी सारे ऑप्शंस आपके वही हैं जो कि हमने प्रीवियस वीडियो में कवर कर लिए हैं। पिक्चर स्टाइल पे, पिक्चर फॉर्मेट पे, सॉरी पिक्चर फॉर्मेट पे भी किया था और शेप फॉर्मेट पे भी किए थे। सारे के सारे ऑप्शंस वही हैं, कोई भी चेंज नहीं है। तो आप इनको करके देख लेना। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप उस वीडियो को देख लेना। ये सारे ऑप्शंस हमने वहाँ पे डिफाइन कर रखे हैं।